जय माता दी। डीजे वाले। जय माता दी। दर्शन करने आई। चुप कौन है ये? ये कौन है छिछोरा? चल चल चल।
ए, ए, मैं तुम्हारे साथ ही आया था भूल गए।
अच्छा अच्छा फिर ठीक है फिर ठीक है।
बोलिए।
हाँ।
भाभी जी।
तो ट्रेलर तो आप देख ही चुके हो, बाकी चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। अगर आप भी जम्मू जा रहे हो वैष्णो देवी के दर्शन करने तो ये रजिस्ट्रेशन ज़रूर करा लेना, ये आपको बहुत हेल्प करेगा दर्शन कराने में और भी काफ़ी सारी चीज़ों में। यहाँ पर आपको एक पास कलेक्ट करना है एंड you are done. यहाँ पर पास कलेक्ट करने में ज़्यादा देर नहीं लगती है, बहुत ही कम रेट पर आपका पास बन जाता है। उसके बाद हम लोग एक दूसरी जगह गए जहाँ से हमको बुक कराना था अपनी हेलीकॉप्टर राइड। हम लोगों ने डिसाइड किया था कि हम लोग वॉक करेंगे पूरा वैष्णो देवी माता के दर्शन तक, बट जब हम लोग वापस आएंगे तो हम हेलीकॉप्टर से आएंगे क्योंकि आ, हमारे साथ काफ़ी बड़ा ग्रुप था और सब नहीं चल पाते, इसीलिए हमने डिसाइड किया। और ऑटो वाले तो यहाँ पर एक से एक है, सच बता रही हूँ, कोई लालच नहीं है, कुछ नहीं है, बस बैठो और कुछ पैसे दे दो और हम पहुंच गए। वरना दिल्ली में तो आपको हाल पता ही है ऑटो वालों का। हम लोग दूसरी जगह भी आए जहाँ पर हमें बहुत भूख लगी थी, वहां पर खाना खाने। उससे पहले यहाँ पर हम लोग रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आए थे क्योंकि हमें वीआईपी दर्शन करने थे, वरना हमें बहुत लंबी लाइन लग जाती। अगर आपका सडन प्लान बन रहा है तो प्लीज़ ये करवा लीजिएगा, वरना बहुत लंबी लाइन में बहुत भीड़ भाड़ में शायद आपके दर्शन मिस हो जाएं। तो हम लोग बस यहीं पर आए थे हेलीकॉप्टर और फिर अपनी वीआईपी की टिकट्स लेने के लिए। उसके बाद हम लोग बाहर निकल गए वहाँ से, जहाँ पर हम लोग बिल्कुल जय माता दी जय माता दी करते हुए जा रहे थे। हम फिर एक रेस्टोरेंट में पहुंचे जहाँ पर बहुत ही टेस्टी खाना था, प्योर वेज था, कहीं पर भी अनियन एंड लहसुन यूज नहीं किया गया था। और पानी पूरी तो जस्ट वाव, सीरियसली ठंड में पानी पूरी खाने का ना मजा ही कुछ और होता है। मतलब ठंड में कुछ ठंडी चीजें खा लो ना, बहुत अच्छा लगता है, लाइक आइसक्रीम। फिर हमने ली ये वेज थाली जो कि और भी ज्यादा टेस्टी थी। यहाँ पर पनीर इतना सॉफ्ट था ना कि मुंह में जाके घुल जा रहा था, बाय गॉड। उसके बाद उन्होंने एक स्वीट जेस्चर रखा जिसमें उन्होंने हमें दिया ये प्यारा सा केक और हमें ये केक कट करना था सबके साथ मिलकर। तो हमने सोचा चलो केक भी मिल गया है, खा लिया जाए। इस रेस्टोरेंट का नाम मैं आपको ज़रूर बताऊंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप भी जम्मू में हो तो यहाँ पर जा सकते हो, यहाँ का स्टाफ बहुत अच्छा है, क्लीनिंग भी बहुत है और खाना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। क्योंकि कटरा जाके बोला जाता है आप लहसुन प्याज भी टच नहीं कर सकते, तो बस हमारा भी वही था कि हमें लहसुन प्याज नहीं टच करना और अच्छे से अपने दर्शन करने हैं। केक कटिंग की, सबको खिलाया केक और देखो मेरा कितना बड़ा बाइट था केक का, मुझे सारा केक खत्म करना था ऐसा मन कर रहा था, लेकिन मेरा पेट ओवर ही भर चुका था। उसके बाद मैंने चम्मच से लिया क्योंकि पता नहीं सब हाथों से खा रहे थे, लेकिन मैंने स्पून का इस्तेमाल करके केक खाया। अगर आप भी कटरा में हो तो ऐसी ही चीज़ें करना जैसी मैंने आपको बताई है, बहुत ईजी हो जाएगा आपका सफ़र। ऑटो में हम लोग घुस घुस कर बैठ रहे थे क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा थी। I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है, कमेंट्स करते हुए जाना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आप पहली बार मेरी इस वीडियो को देख रहे हो तो। बाय बाय, मिलते हैं शाम छः बजे एक नई वीडियो के साथ।